Hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am doctor Deepak Thakur, consultant optometrist. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं progressive lenses के बारे में। Progressive lens में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमको फेस करनी होती है वो होती है कि वो हम लोगों को सेट नहीं होते। Progressive lens के साथ क्या होता है, एक लेंस होता है जिसमें बहुत सारी पावर होती है। बहुत सारी में क्या होता है, उसमें दूर भी दिखता है हमको, मिडिल भी दिखता है और पास भी दिखता है। ऐसा Progressive lens होता है। तो Progressive lens सेट क्यों नहीं होता जल्दी, उसमें क्या प्रॉब्लम आती है, क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, इसके बारे में आपको गाइडेंस दूंगा। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि कैसे Progressive lens को हम जल्दी सेट करें, कहाँ से कौन सा Progressive lens हम परचेज करें जिसमें हमें दिक्कत ना आए। कुछ दिक्कत रिटेलरों के थ्रू भी होती है और कुछ दिक्कत हम लोगों की भी होती है कि हम सस्ता खरीदने के चक्कर में गलत प्रोग्रेसिव ले लेते हैं और जो पैसा हम इन्वेस्ट करते हैं वो हमारा पूरा डूब जाता है Progressive lens में। तो आज की वीडियो में हम Progressive lens कैसे, कहाँ से परचेस करें, कैसे यूज़ करें, कैसे उसको जल्दी सेट करें, सारे टॉपिक के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो Progressive lens में क्या प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा फेस करनी पड़ती है? Progressive lens जो होता है वो इस बेस पे होता है कि जैसे आप ये कॉरिडोर देख रहे हैं, Progressive lens में क्या होता है, कॉरिडोर्स होते हैं, ये बड़ा कॉरिडोर। अब इसमें क्या होता है, जैसे किसी आदमी का काम है इंटरमीडिएट का, मतलब बीच का काम ज़्यादा है, जिसको इंटरमीडिएट में आता है लैपटॉप, कंप्यूटर, ये चीज़ें इंटरमीडिएट में आती हैं। और जो हमारा फ़ोन होता है रीडिंग डिस्टेंस, वो आता है नियर विजन में, क्योंकि वो एक से डेढ़ फीट तक होता है। इंटरमीडिएट कंप्यूटर आता है दो से तीन फीट पे। उसके बाद आता है हमारा फार डिस्टेंस, मतलब दूर का डिस्टेंस। तो प्रोग्रेसिव में बेसिकली ये तीनों चीज़ें कवर होती हैं।
तो बहुत
बहुत लोग क्या दिक्कत करते हैं कि एक बाईफोकल के बारे में और बता दो, बाईफोकल जो होता है वो होता है टिक्की वाला लेंस, जिसमें दूर और पास हमको दिखता है। तो कई बार क्या होता है, जिन लोगों का लैपटॉप या कंप्यूटर का काम होता है वो लोग बाईफोकल लेंस ले लेते हैं, प्रोग्रेसिव ना लेके। तो बाईफोकल में दो ही पावर होती है, एक दूर का और पास का। पास से जो हमें दिखता है वो दिखता है सिर्फ एक से डेढ़ फीट। तो अब मान लीजिए उनको कंप्यूटर पे काम करना है, तो वो लोग क्या करते हैं, फिर जब बाईफोकल लेंस है तो नीचे टिक्की है और ऊपर दूर है, तो वो लोग क्या करते हैं, जब लैपटॉप पे काम करते हैं तो ऐसे ऐसे देखते हैं पास वाले से। अब पास वाले से देख, देखना तो हमें एक डेढ़ फीट चाहिए, पर वो उससे फिर लैपटॉप देखने की कोशिश करते हैं, तो वो उनको सेट नहीं होता, उसमें उनको दिक्कत आती है। तो जिन लोगों का भी लैपटॉप या कंप्यूटर का काम है वो लोग हमेशा प्रोग्रेसिव ही यूज़ करें। प्रोग्रेसिव ही एक सॉल्यूशन है जिससे उनके सारे काम हो जाएंगे, दूर, पास और इंटरमीडिएट। अब लेंस में क्या दिक्कत आती है, लोगों को प्रोग्रेसिव क्यों सेट नहीं होता। जैसे ये आप देख रहे हो इंटरमीडिएट डिस्टेंस है, लोग क्या करते हैं, मार्केट से जाके सबसे ज़्यादा लोकल क्वालिटी के लेंस ले लेते हैं। अब उनमें क्या दिक्कत होती है, ये जो प्रोग्रेसिव बना होता है इसमें स्टेप्स होते हैं। जैसे जब ऊपर से नीचे की तरफ हम लोग आते हैं तो ये छोटे-छोटे स्टेप के ऊपर बेस होता है। मतलब जब आप दूर देख रहे हो उससे पास देखोगे तो ये स्टेप्स क्या होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा होते हैं। साथ में जो कॉरिडोर होता है वो भी छोटा होता है और उनकी जो टेक्नोलॉजी होती है वो उतनी न, अच्छी नहीं होती। मार्केट में शायद हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ रुपये में प्रोग्रेसिव मिल जाता है, तो वो प्रोग्रेसिव लोगों को फिर सेट नहीं होता। तो इसीलिए आपको याद रखना है, प्रोग्रेसिव जब भी लेना है अच्छी क्वालिटी का लेना है, अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड प्रोग्रेसिव आपको यूज़ करना है जिसमें आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी, सेट होने की पूरी गारंटी मिलती है कंपनी की तरफ से। तो वो ही वाला प्रोग्रेसिव आप यूज़ करें जो कंपनी का हो। माना हज़ार रुपये फालतू आपके लग जाएंगे पर आपको क्वालिटी जेन्युइन मिलेगी। अब इससे क्या होगा, आपका एक्सपीरियंस ख़राब नहीं होगा। अब आपने लोकल प्रोग्रेसिव लिया, वो आपको सेट नहीं हुआ, तो अब सेट नहीं हुआ तो आपको उसमें क्या दिक्कत आएगी, आपने जो इन्वेस्ट करा हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये, वो आपका वेस्ट हो गया। इससे अच्छा एक बार लो, अच्छा लो, उससे क्या है आपका वो सेट ईजिली हो जाएगा, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। कंपनी रिप्लेसमेंट की पूरी गारंटी देती है, अगर आपको सेट नहीं होता तो लेंस रिप्लेस हो जाता है। तो ये इतना अच्छा लेंस करीब लें। एक ब्रांड आती है कोडैक, बहुत अच्छी ब्रांड है। अगर आप नियर बाई उत्तम नगर रहते हैं तो वहाँ पे हमारा आईजोन के नाम से आउटलेट है, वहाँ से आप जाके परचेस कर सकते हैं। वहाँ पे कोडैक के वहाँ के रिटेलर हैं, वहाँ पे कोडैक सिर्फ आपको आईजोन के नाम की ब्रांड है, रिटेलिंग काउंटर है, उन पे ही मिलेगा। तो प्रीमियम चीज़ें तीन हज़ार से स्टार्ट होता है पूरा चश्मा, बहुत अच्छा progressive lens आपको वहाँ मिल जाएगा और आप उसमें पूरी गारंटी मिलेगी सेट होने की। अब बात कर लेते हैं हम लोग progressive lens में जब हमको प्रॉब्लम आ रही है, जब सेट नहीं हो रहा, तो हम क्या-क्या चीज़ कर सकते हैं जिससे वो हमें जल्दी सेट हो जाए। तो जैसे आप जिस दिन progressive lens लेके आए, आपका बन गया, तो उसके बाद आपको याद रखना है progressive lens को लगा के आपको बाइक या कार जब तक नहीं चलानी जब तक आपको वो बिल्कुल परफेक्ट सेट ना हो जाए। सेट होने के बाद ही आपको ड्राइव करनी है, ये सारे काम करने हैं। उसके बाद घर पे आने के बाद आपको टीवी के आगे बैठना है, उसके बाद अपने चश्मे को पहन के टीवी को देखना है, उसके बाद पास में नियर का न्यूज़पेपर आप ले सकते हो, उसको पढ़ना है। तो आपको ना उसमें बेसिकली ये चीज़ सेट करनी है कि मुझे कहाँ से कैसे दिखेगा। अब मान लीजिए आपका ये चश्मा है, इसमें लगा हुआ है progressive lens. अब इसमें यहाँ दूर का डिस्टेंस है, यहाँ है नियर डिस्टेंस। अब आपको मान लीजिए दूर देखना है तो आपको दूर ऐसे सीधे देखना है, सीधे बिल्कुल नज़र सीधी रखनी है। अब आपको मान लीजिए पास देखना है, तो पास देखने के लिए लोगों की क्या हैबिट होती है, वो ना अपना फेस को ऐसे टिल्ट कर देते हैं। अब देखिए आप एक बार मुझे जब आप मैं दूर से देख रहा हूँ, हेड मैंने टिल्ट करा हुआ है नीचे, तो मेरी जो आँख वो यहाँ से टक टकराते हुए यहाँ का रिफ्लेक्शन ले रही है।
तो मुझे बेसिकली प्रोग्रेसिव में बस एक चीज़ करनी होती है, हेड को आपको सीधा रखना है, सिर्फ आंखें नीचे करनी है। अब जब आप देख पा रहे होंगे, जब मैं आंख नीचे कर रहा हूँ तो मेरी आई यहाँ से देख रही है और लेंस का तो यही यहाँ दूर है, यहाँ इंटरमीडिएट है या नियर है। तो बेसिकली मुझे देखना तो यहीं से है, तो मुझे अपना हेड सीधा रखना है और सिर्फ आंख नीचे की तरफ लानी है, उससे मुझे प्रोग्रेसिव में साफ दिखेगा। अगर मैं हेड नीचे कर दूंगा तो मेरी आंख ऑटोमेटिकली ऊपर से देखेंगी तो मुझे नहीं दिखेगा। तो इस चीज़ को सेट होने में आपको दो से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन लगेंगे हैबिट में आने में। जब आपको एक बार ये चीज़ हैबिट में आ जाएगी तो आपको अच्छा कंफर्टेबल हो जाएगा। लोकल लेंस में ये दिक्कत आपको लंबे टाइम तक आ सकती है कि वो आपको सेट ना हो, इसीलिए कंपनी का लेंस आप यूज़ करें जो आसानी से अडेप्ट हो जाए, आसानी से आपको सारी डिस्टेंस कवर हो जाए। और कॉरिडोर का जो मैटर होता है वो क्या होता है, अगली वीडियो में मैं आपको कॉरिडोर के बारे में पूरा बताऊंगा कि आपने देखा होगा जब आप रिटेल काउंटर पर जाते हैं तो उनमें बताया जाता है कि कॉरिडोर सर आप ये बड़ा ले सकते हैं और बड़ा ले सकते हैं और प्राइस बढ़ता जाता है। तो इसके बारे में मैं पूरी वीडियो बनाऊंगा अगली, उसमें मैं बताऊंगा कि कॉरिडोर का मेनली क्या-क्या इफेक्ट होता है, क्या फ़र्क पड़ता है, कॉरिडोर हमें बड़ा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। So thank you for watching my video, please like and subscribe.